हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी स्वादिष्ट मिनी soyabean Ki Sabji लेके आई हूँ। सो फ्रेंड्स, ये देखिए कितनी ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट लग रही है ना। तो आप सभी तो soyabean ki sabji बहुत ही तरीके से बनाए होंगे। तो मेरे इस तरीके से एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर सब्जी ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब लगे तो एक प्यारा सा कमेंट भी कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे एक कटोरे में एक गिलास पानी, आधी छोटी चम्मच से थोड़ी सी कम नमक डाल दी। साथ ही गैस ऑन करके कटोरे को मैं रख दी और ये देखिए पानी से बुलबुले आने लगे हैं। तो मैं इसमें सोयाबड़ी को डाल दी और सोयाबड़ी को मैं गैस की मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से उबाल आने तक पका लूँगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, उबाल आ चुके हैं। सोयाबड़ी बहुत ही बढ़िया तरीके से स्पॉन्ज हो गई है। तो अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और सोयाबड़ी को छान के एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और ये देखिए, अब मैं सोयाबड़ी में डाल दी एक गिलास के इतना ठंडे पानी और सोयाबड़ी को मैं छान के एक बर्तन में निकाल लूँगी। सो फ्रेंड्स, आप जब भी सोयाबड़ी को यानी उसकी सब्जी बनाएं तो आप उसे ठंडे पानी में ज़रूर डालें। इससे ना सोयाबड़ी टूटती बिखरती नहीं है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो मैं यहाँ पे गैस ऑन करके कढ़ाई को रख दी और कढ़ाई में मैं डाल दी सरसों का तेल। तो मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम को मीडियम में रखी हूँ और जो तेल है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से गर्म हो गए हैं। तो मैं इसमें डाल दी सोयाबड़ी को और अब मैं उसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ी सी नमक डाल दूँगी और सोयाबड़ी को मैं गैस की मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से भून के रेडी कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, इसे तब तक भूननी है जब तक कि इसके जो एक्स्ट्रे पानी वगैरह है वो सूख ना जाए। और ये देखिए सोयाबड़ी का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। तो मैं इसे थोड़ी देर और भून लेती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, सोयाबड़ी जो है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से भून के रेडी हो गई है। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे अब कढ़ाई में डाल दूँगी सरसों का तेल, साथ ही डाल दूँगी एक चम्मच के इतना पंचफोरन, एक सूखी लाल मिर्च और सभी चीज़ों को चटक जाने पे मैं इसमें डाल दूँगी बारीक कटी हुई प्याज। और प्याज को मैं गैस की मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक भून के रेडी कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, जो प्याज है वो बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। तो मैं इसमें डाल दी लहसुन अदरक हरी मिर्च का पेस्ट, हल्दी पाउडर, स्वादानुसार मैं इसमें नमक डाल दी, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटी चम्मच मैं इसमें डाल दी काली मिर्च जीरे के पाउडर। उसके बाद मसाले को मैं थोड़ी देर भून लेती हूँ।
तो मैं इसमें डाल दी बारीक कटी हुई टमाटर और टमाटर को मैं गलने तक मसाले के साथ दो मिनट तक भून के रेडी कर ली हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले बहुत ही बढ़िया तरीके से भून गए हैं, इससे ऑयल भी छोड़ना स्टार्ट हो गई है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच के इतना कश्मीरी मेथी के पत्ते, है तो डालें नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। तो अब मैं कश्मीरी मेथी के पत्ते डालने के बाद मसाले को थोड़ी देर भून लेती हूँ। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी दो चम्मच के इतना बेसन। तो फ्रेंड्स, बेसन को बिल्कुल भी मत स्किप कीजिएगा, इसको ज़रूर डालिएगा। इससे ना सब्ज़ी बहुत ज़्यादा क्रीमी और टेस्टी लगती है खाने में। तो मसाले को मैं गैस की मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से भून ली। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी दो चम्मच के इतना पानी और फिर से मैं मसाले को एक मिनट तक भूनूंगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, एक मिनट हो चुकी है, मसाले से ना ऑयल छोड़ना स्टार्ट हो गए हैं और इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है। तो अब मैं इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल दूँगी। उसके बाद मैं मसाले को हल्के हल्के हाथों से अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें जो बेसन डाले ना, इसके वजह से इसमें लम्स वगैरह पड़ सकती है, तो इसे अच्छी तरह से मिला लें। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी चार चम्मच के इतना दही। तो दही को मैंने पहले से फेंट ली थी। तो फ्रेंड्स, दही को भी बिल्कुल भी मत स्किप कीजिएगा, इसे ज़रूर डालिएगा, इससे ना टेस्टी लगती है सब्ज़ी खाने में, खट्टी मीठी भी। तो अब मैं मसाले से थोड़े से बुलबुले आने तक पकाऊंगी। उसके बाद मैं इसमें डाल दी भुने हुए सोया बड़ी, एक चम्मच के इतना मैं इसमें डाल दी गरम मसाले पाउडर, एक चम्मच के इतना मैं इसमें डाल दी हरी धनिया के पत्ते सूखी वाली क्रश करके मैं इसमें डाल दी थी। और मसाले को मैं सभी सब्जियों को अच्छी तरह से पकाने के बाद अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। और ये देखिए कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है ना सब्जी। तो अब मैं इसे एक कटोरे में सर्व करती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी ज़्यादा क्रीमी क्रीमी भी लग रही है। तो आप इस सब्जी को चावल, रोटी, पराठे, पूड़ियाँ, मुरमुरे किसी के भी साथ खा सकती हैं। और ये सब्जी ना बच्चे को भी बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। और ये देखिए टेस्टी हेल्दी स्वादिष्ट सब्जी बनके रेडी। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। So bye bye.